तो आज का जो सवाल जो है वो हम लोग लेते हैं, एक जो यूज़र है उन्होंने मुझे एक पूछा था, यानी कि मेरे स्टूडेंट है, तो उन्होंने मुझे ये पूछा कि सर जब मैं ये डिटेक्ट कर रहा हूँ आईसी को तब इस तरह से एरर आ रही है, तो ये एरर क्या है? तो मैंने उनको वो समझाया कि आपके RT809F के अंदर ये नंबर का S P I flash ROM detect नहीं हो रहा है क्योंकि उसके अंदर उसकी एंट्री है नहीं, तो हमें एंट्री करनी पड़ेगी। तो एंट्री किस तरह से करते हैं? तो जब कभी भी आपको इस तरह से स्क्रीन आए, ये उन्होंने मुझे ये स्क्रीन भेजा है कि इस तरह का स्क्रीन आ रहा है, तो सबसे पहले तो हमें ध्यान देना है इस ChipID के ऊपर। तो इस ChipID को आपको नोट डाउन कर लेना है। इसको जब हम लोग ओके पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद में हमें देखने को मिलेगा कुछ इस तरह से कि अभी ये तो मेरा स्क्रीन है, तो हम लोग यहाँ से मैन्युअली भी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे मैन्युअली ऐड कर देता हूँ। तो यहाँ पे इस तरह से होगा कि आपका यहाँ पे एक इस तरह का नंबर दिखाई देगा। वो वर्बली कोई भी हो सकता है, शायद आपके कंप्यूटर के अंदर ये नंबर अलग हो। हमें यहाँ पे ऐड करना है नया नंबर। तो वो नया नंबर ऐड कैसे किया जाता है अभी हम लोग उसको समझते हैं। तो उन्होंने जो मुझे नंबर जो भेजा था ChipID का, वो ChipID का नंबर मैं यहाँ पे लिख दूंगा। और पार्ट नंबर जो नया है, मैंने उनको ये बोला कि आप एक काम करिए, बायोस के हार्डवेयर के ऊपर जो नंबर लिखा है वो पूरा नंबर मुझे दीजिए। और वो नंबर उन्होंने जो मुझे दिया है वो नंबर है, मैं यहाँ पे लिखता जाता हूँ, W two five W two five Q one two eight J W S M, ये नया नंबर है। अभी हम लोगों ने यहाँ पे देखा वन टू एट है, यानी कि ये सिक्सटीन एम बी की बायोस होगी। तो हम लोग यहाँ पे विनबॉन्ड के अंदर भी सिक्सटीन एम बी की कोई ना कोई बायोस होगी, तो वन टू एट ले लिया। तो देखिए यहाँ पे उसने कैपेसिटी बता दी कि ये सिक्सटीन एम बी है। जैसे ही आप यहाँ पे समझो फोर्टी करोगे तो यहाँ पे साइज़ बता देगा अलग अलग, लेकिन अगर एटी करते हैं तो वो वन एम बी है, अगर समझो थर्टी टू करते तो फोर एम बी है। वैसे ही वन ट्वेंटी एट तो वो सिक्सटीन एम बी की कैपेसिटी है, यानी कि एल्गोरिदम इक्वल टू कैपेसिटी, आपको ये ध्यान में रखना है। तो आपको एल्गोरिदम हमेशा ध्यान में रखना है कि आपकी बायोस का नंबर वन टू एट है तो आप यहाँ पे वन टू एट ही सिलेक्ट करिए, तो आपका एल्गोरिदम कैपेसिटी के अनुसार सेट हो जाएगा।
तो यहाँ पे आप अगर आप ऐसा बोलते हो कि यहाँ पे टू फाइव एक्स है और यहाँ हाँ यहाँ पे क्यू कर रहे हैं, यहाँ पे समझो 1.8 है, यहाँ पे 3.3 है, ये कंफ्यूजन यहाँ पे रखना नहीं है। आपको करना क्या है, आपको याद रखना है पार्ट नंबर जो है, अगर यहाँ पे ज़ीरो फोर है, ज़ीरो एट है, या फिर समझो कि भाई वन टू एट की जगह पे थर्टी टू है, सिक्सटी फोर है, वॉट एवर, तो ये नंबर आपको याद रखना है और इसी का एक इक्वल एल्गोरिदम सिलेक्ट कर लेना है। इसको मैंने आपको ये डिटेल में क्यों बताया, उसके पीछे का मैं आपको रीज़न समझा देता हूँ कि जब कभी भी हम लोग एल्गोरिदम इक्वल टू सिलेक्ट करते हैं ना, तो वो चाहे किसी भी कंपनी की एस पी आई हो, वन टू एट विनबॉन्ड के लिए भी सोलह एम बी की हो जाती है, मैक्सिम के लिए भी सोलह एम बी हो जाती है। वैसे ही किसी भी कंपनी की अगर आपने एल्गोरिदम इक्वल वन टू एट वाली ली है तो सभी की कैपेसिटी कॉमन है। तो इसीलिए आपको ये ध्यान में रखना है कि आपको सिर्फ और सिर्फ वन टू एट पे कंसीडर करना है। अभी इसकी जगह पे और कोई नंबर आप ऐड करने जा रहे हो, जैसे कि समझो इन फ्यूचर में आपको 256 वाली सिलेक्ट करनी है, तो सभी का एल्गोरिदम 256 का बत्तीस एम बी होता है, तो इसीलिए इसके ऊपर आपको खास ध्यान देना है, एल्गोरिदम इक्वल टू 128। अभी ChipID जो है, हमने आगे जो फ़ोटो देखा, मैंने उनसे मंगवाया कि आप मुझे फ़ोटो भेजिए कि कौन सा नंबर है, तो उन्होंने एरर से फ़ोटो मुझे भेजा है। तो ये नंबर जो है ना, वही हमें ChipID इसके अंदर लिख देनी है। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे कि ज़ीरो एक्स, उसके बाद में double zero E F eight zero one eight. तो ये RT809F ने डिटेक्ट किया हुआ उसका Chip का आईडी है। जब उन्होंने ऑटो डिटेक्ट या फिर ऑटो आईएसपी किया था ना, उस समय में ऐसी एरर दे दी थी कि ऐसा कोई ChipID का नया एसपीआई फ्लैश आया है लेकिन मेरे में लिस्ट में नहीं है। तो हम लोग इसको यहाँ पे इस तरह से ऐड करेंगे। मैन्युफैक्चरर कौन है, तो मैन्युफैक्चरर के अंदर विनबॉन्ड है, तो विनबॉन्ड कर दिया। अभी इसको ऐड कौन कर रहा है, यानी कि मैं अभी इसमें ऐड कर रहा हूं तो मैं मेरा नाम लिख देता हूं, आप ऐड कर रहे हो तो आप अपना नाम लिख दीजिए। तो इस तरह से एक बार ऐसे आपको डेटा उसके अंदर लिख देना है। अभी एक क्वेश्चन ये आएगा, यहाँ पे यूज़र डिफाइन में क्या करें, करेंगे, तो यहाँ पे आपको कुछ भी करना नहीं है। मैं जैसे ही यहाँ पे ऐड करूँगा, यहाँ पे एक नया आईसी ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको कुछ भी करना नहीं है, उसको सिंपल कर दीजिए ऐड। तो देखिए यहाँ पे आ गया W two five Q one two eight J W S M. ये नया आईडी आपके इस सॉफ्टवेयर के लिए ऐड हो चुका है। इसको कर दीजिए क्लोज। अभी जब आप यहाँ पे लिखते हैं W two five उसके बाद में हम लोगों ने लिखा था क्यू वन टू एट। तो देखिए यहाँ पे अभी दिख नहीं रहा है। रीज़न क्या है? आपको सॉफ्टवेयर को एक बार बंद करके चालू करना पड़ेगा, उसके बाद में ही ये दिखेगा, क्योंकि वो device dot I N I file को फिर से रीड करेगा। इसको कर दीजिए पहले सॉफ्टवेयर को क्लोज। सॉफ्टवेयर को क्लोज करने के बाद में RT809F के सॉफ्टवेयर को वापस चालू कर दीजिए। अभी वापस चालू कर दिया है सॉफ्टवेयर को मैंने। अभी वापस चालू करने के बाद में आपके पास में बायोस है, सीधा आप ऑटो आई एस पी करिए, वो ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर देगा। लेकिन फ़िलहाल मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और मेरे पास में वो बायोस नहीं है। मैंने एक यूज़र का क्वेश्चन लिया है, उसके ऊपर मैं बना रहा हूँ, इसलिए मैं यहाँ पे ऑटो आई एस पी यूज़ नहीं कर पाऊँगा। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ W25Q128। अभी आप देख सकते हो मेरा जे डब्ल्यू एस एम अभी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो उसने यहाँ पे इस तरह से दिखाई दिया कि उसकी कैपेसिटी उसकी कितने एम बी की है। तो इस तरह से आप किसी भी बायोस को या फिर नई जो एस पी आई फ्लैश आई है उसको आप इस तरह से ऐड कर सकते हो। आई होप आप, आप ये पूरा क्लियरली समझ गए होंगे कि RT809F या फिर एच इसके अंदर ChipID के द्वारा अपने लिस्ट के अंदर आपकी बायोस को किस तरह से ऐड करते हैं। Have a nice day, thank you very much.